जाहिन दोस्तों स्वागत आपका अमारे चैनल पर और अभी थोड़े दिर पहले मैंने एक वीडियो प्लोड किया था इसे सीजियल फेज नाइन आज बी इंटर्विव और आइसी एर एक्जाम को लेकर के मैंने उस वीडियों बताया था कि क्या यह एक्जाम पोस्टपॉन होंगे या नहीं होंगे लेकिन समस्य यह कि इस बीच में नौ तारीकों यानि नौ जनवरीकों यानि परसो के दिन में ही आपका सीजियल टायटू होने वाला है और आप देख सकते हैं कि कोरोना के सिस कितना तेजी से बढ़ रहा है इंडिया में लगबग एक लाग क्रॉस होने वाला है कि कली नब्यजार क्रॉस कर चुगी थी यह किसस अभी यहां पर बात है कि आखिर यह एक्जाम इससे सीचे सेल पोस्टपॉन होगा या नहीं होग क्योंकि आप देख सकते हैं जिनका भी एक्जाम नौ तारीक होने वाला है वो लागातार ट्वीट कर रहे हैं मैं इस ट्वीट को कल से दिखा रहा हूँ यह आप देख सकते हैं यहां पर कि इनका सेंटर घर से 400 किलमेंटर दूर है और यह इस दरम्यान में कैसे हो जाएंग यह वो इन्फेक्टेड हो सकते हैं पहली बात में तो इस इस आप से सीचेसल टायटू अब देख सकते हैं लागातार यह ट्वीट किया गया मतलब यह नहीं कि मैं कुछ भी बता रहा हूँ अपने मन से और है ना अब देख सकते हैं इंडी टीव का यह जैसे ही और मेरी इसाफ से कहीं नहीं पोश्पॉन हो ना ही चाहिए बिलकुल होना चाहिए और सीचेसल के साथ साथ इस महिनी में जो भी एक्जाम है या फिर सिजिए लो कोई भी इंटर्वीय हो क्या देख सकते कि हाली में इंटर्वीय होने बाला था इपस का साइध होने वाला था कलिमें यूडियो बना वो पोस्पोन कर दिया गया प्यार में थे pan फिसकल निफ वर्ज गाट का वह भी पोस्पोन गए तो इकसा मत पोस्पोन रहे हैं तो आशे स्थि में इसका भी पोस्पोन होना में जरूर ही है तो बस एक दो दिन हे टाइम बचा ए तो आप लगतार ट्वीट करें और exam को postpone कराईए क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर अब जो लागतार ट्वीट आ रहे हैं सब्सक्राइट को लेकर करें मिलते हैं अगले वीडियो में नए अम्टेट के साथ जाएं